कि हेलो फ्रेंड्स में विदि किशोर आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल क्रिकेट दुकान में दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं 19 स्थम्बर को के दूसरे पार्ट में मुंबा इंडियास और चिन्ने सुपर किंग्स के बीच मैच खेला जाना है इस मैच के चलते दोस्तों हम आपको उन दिल्चस्प पापड़ों के बारे बताएंगे जो इस मैच में बन सकते हैं अब तो दोस्तों मैं आपको पहला अकड़ा बता दूँ दोस्तों मुंबंट एंडियास और चिन्ने सुपर किंग्स के बीच अब तक कुल 33 मैच खेले जा चुके हैं जिसमें से 20 मैच में जीते हैं और तेरा मैच चिन्ने सुपर किंग्स की टीम लिए जीते हुए हैं तो जस्प्रीद बुम्रा अगर इस मैच को खेलते हैं तो अपना सभॉ आइपियल मैच खेलेंगे वहीं चिन्ने सुपल किंग के लॉंडर डेवन बरावों का भी यह सभॉ आइपियल मैच होगा अगर डेवन बरावों को भी प्लेइंग लेवन में मौका मिलता है तो उनका भी सभॉ आइपियल मैच होगा दोस्तों में आपको तीसरे स्केट बता दूं कुनाल पांडिया जो मुमेंट नंस के और रांडर है अगर वो इस मैच में एक रिकित हासिल करते हैं तो क्रण पुलाट के बाद मुमेंट नंस के ऐसे और दूसरे ऐसे और रांडर बन जाएंगे जिनके नाम 50 विकिट भी होंगे आईपियल में और 1000 से जाधर रन भी होंगे हैं दोस्तों मैं आपको चौतर स्टेट बता दूं लोईस सर्मा अगर इस मैच में तीन चक्के लगाते हैं तो वो टी-टॉन्टी क्रिकिट में 400 चक्के लगाने वाले पहले बारती मैं आपको छटा स्टेट बता दूं मुम्में इंडियास की जो टेल लियन वाज है ट्रैंड बोल्ट अगर वो इस मैच में एक विकिट हासिल करते हैं तो टी-टॉन्टी क्रिकिट में अपने डेर सो विकेट पूरे कर लें दोस्तों मैं आपको साथवे स्टेट बता दूं अगर चिन्ने सुपर किंग्स के कप्तान मेहन सिंग दोनी की बल्ले वाजी स्मैच में आती है तो वो इनके टी-टॉन्टी क्रिकिट की 300 वी पाजी मतलब वो 300 वी बार मैदान पर बल्ले वाजी गन्दे उतरेंगे तो दोस्तों हमें कमेंट करके बताएं आपको माली वीडियो कैसी लगी किट-किट की ऐसी दिल्चस्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को तुरह सब्सक्राइब कर ले